नमस्कार स्वागत आपका न्यूस्वल इंडिया में आपके साथ मैहू वारुल त्यागी बलिया से समाजवादी योधा छोटे लोहिया जनिश्वा मिश्र की जैनती पर उनके पैत्रिक गाउन शोबना थाई से समाजवादी पार्टी दोज़ा बाइस की चुनाव का बिगुल फूके गी प्रभुत वर्ग सम्मेलन की तयारिया पूरी हो चुकी है और ऐसे में प्रभुत वर्ग सम्मेलन में भारी संख्या में ब्रहमनों के पहुशने की उम्मीद भी की जा रही है पतादे कारकर्म में मुक्य अथीती के तौर पर अकलेश यादव के पांच ड्रत्म मौजूद रहेंगे जिसमें माता प्रसाथ पांडे, मरोज पांडे, अविशेक मिश्रा, संतोष पांडे और सनातन पांडे शामिल होंगे साथी सपा नेता ने कहा कि अकलेश यादव अगले मुक्य मंत्री होंगे और ये जानकारी उनकी तरफ से दी गई है तो बता रहें लगातार 2022 के चुनाव कोले का तैयारिया जोरो पर है और ऐसे में सपा ने ब्रहमन को साथने की कवायत शुरू कर दी है लगातार यूपी के अलग-अलग जिलो में सपा की तरफ से ब्रहमन सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है और एक बार फिर से आज बलिया में समारो का आयोजन किया जा रहा है जिसमें काफी भारी संख्या में ब्रहमनों के मौजूद होने की जानकारी दी गई है और साथ ही प्रभुत वर्ग सम्मेलन का सपा ने यहां से आयोजन शुरू कर दिया है हाला कि इसका आयोजन इससे पहले भी तमाम जिलों में किया गया था ऐसे में आज बढ़िया में ये किया जा रहा है जिनमें बतादे पांच रतन शामिल होने वाले हैं जिनमें माता प्रसाद पांडे, मनुच पांडे, अभिशेक मिश्रा, संतोष पांडे और सनातन पांडे शामिल होंगे साथ ही सपा नेता ने कहा है कि अखले श्यादव अगले मुख्य मंत्री बनेंगे लगाताद 2022 विधानसबा चुनाग को लेकर तैयारियां जोरो पर हैं और ऐसे में अलग-अलग तमाम पार्टियां, अलग-अलग वर्ग के लोगों को साथने में जुटिक होई हैं वही बस्पा की बात करें तो वो भी भामणों को साथने की कोशिश कर रही है और ऐसे में अब सपा ने भी ये कवाय शुरू कर दी है और प्रभुत वर्ग सम्मेलन का आयोजन किया गया है और ऐसे में आज ये आयोजन बनिया में किया जा रहा है तो बता दें कारेकरम में काफी सारे लोग शामिल होंगे ये जानकारी दी जा रही है और ऐसे में प्रभुत वर्ग सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है अखिलेश यादव के पांच रतन इसमें शामिल होंगे और समेलन में भारी संख्या में भ्रामणों के पहुंचने की उम्मीद भी जताई जा रखी है साथी कारक्रम में मुख्यतीती के तौर पर अखलेश यादफ के पांच रतन मौजूद रहेंगे जिनमें माता प्रसाद पांडे, मनोज पांडे, अविशेक मिश्रा, संतोष पांडे और सनातन पांडे शामिल होंगे साथी सपा नेता ने कहा है कि अखलेश यादफ अगले मुख्य मंत्री यूपी के बनेंगे चलिए जादा जानकारी के साथ बलिया से माय संबादा परशुपती नाथ जुड़ गए है परशुपती नाथ क्या कुछ अपडेट है और कब तक इस कारकरम की शुरुआत की जाएगी मिश्रा की जलमस्तली है वहां की सुलवाद हो तुकी है वहां पर अभी कारिकरम चल रहा है इसमें प्रजेंट में और सपानेटा अनतन पांडे मनोज पांडे वी जेक मिश्रा और पांडे पशुपतिनात कौन कौन इसमें शामिल होने वाला है और कहा जा रहा है कि भारी संक्या में ब्रामनों के आने की उमीद भी है पशुपतिनात आपकी आवाज मुझे तक नहीं पहुँच पा रही है शायद कोई टेक्निकल प्रॉप्लम की वज़ा से दुबारा संपर्क करने के हम कोशिश करेंगे तो बता दे लगातार तमाम विपक्षी पार्टियां और तमाम पार्टियां अब 2022 के विदानस्वाद चुनाव को लेकर तैयारी कर रही हैं और एक्शन मोड में नसरा रही हैं इसी को लेकर बरिया में आज एक बार सम्मेलन किया जा रहा है और कारेक्रम में बता देते हैं कि काफी भारी संख्या में ब्रामनों के जुटने की उमीद भी चताई जा रही है तो चलिए परशुपतिनात इस तमाम जानकारी के साथ हमाई साथ जुटने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया तो बता दें लगातार अकलीश यादव के अगले साल पिदांसबर शुनाब में मुख्यमंत्री बनने की बात कही जा रही है और इसी को लेकर आब समाजवादी पार्टी ब्रामनों को टाने में कवायत उन्होंने शुरू कर दी है और ब्रामनों को साथने की लगातार कोशिश की जा रही है औलम्पिक में तालिस साल बाद भारतिय पुरुष होकी टीम ने तिहास रच्चते हुए कांसे पदक अपने नाम कर लिया है वहीं कानपुर में बच्चों ने ऑलम्पिक में भारतिय पुरुष होकी टीम के कांसे पदक जीतने पर बेखत उत्साहित हुए और जम कर जशन भी मनाया तो बता दें आज जो ऑलम्पिक में भारतिय होकी टीम ने पुरुष होकी टीम ने कांसे पदक जीता है और तालिस साल बाद ऐसा हुआ है जब भारत की होकी टीम ने पदक जीता हो हलाकि इससे पहले 1980 में पदक जीता था इसके बाद से ही आज सुभा से ही पूरे देश में जशन का माहौल है अमरोहा में समाजवादी पार्टी के सपा की पूर्व कैबिनेट मंतरी महभूब अली सपा मिलसी परवेज अली और सपा की राश्ट्रे सचेव कमाल अक्तर ने अपने समर्थकों को हरी जंजी दिखा कर साइकल ग्यातर का शुभार्म कर दिया है वहीं साइकल ग्यातर के दौरान मीडिया से बातचीत में पूर्व कैबिनेट मंतरी महभूब अली ने कारकरता के साथ मिलकर पूर्व कैबिनेट मंतरी राजबर और ओवेसी पर जंप कर निशाना साधा है और पूर कैबिनेट मंतरी महभूव अली ने आगे कहा कि जनता जानती है कि वेसी का काम जीते हुई पार्टी को खराना है और इसलिए पहले वो अपने शेत्र में सरकार बना कर दिखाएं उसके बाद यूपी में आएं वही उन्होंने आगे कहा कि राजवर के बयानों से पहले ही सावित हो रहा है कि वो किसके लिए काम कर रहे हैं जनता समझदार है और 12-22 में समाजवादी की पार्टी की सरकात बंडेबाली के या साइकल क्यात्रा ने सावित कर दिया है दरश्टाचार लोगों को बेरुज़दारी और ऐसे बुद्धे जो किसान किसानों के खिलाफ है उनके ग्रोध में यह साइकल यात्रा निकाल ले है आप सब लोग जानते हैं कि इस तरह बार्टी की सरकार पच्चाय चुनाव की अंतर पुला प्रशासान और प्रश्टी का उप्योंग किया इसी तरह से बाते जिक्ता पाटे लोगों को तरह तरह से बुद्धा कर रही है और सब ऐसे लोगों को जो दवे कुछले लोग हैं में इकटा करने वाले चोटे लिव लिए जिने सुर्ष जी कि आज जनम दिन पर ये आगाज हो जाए कि आज का जो खासका साइकली का चुना है कि कि किसी भी कीमत पर देश को तोड़ने वाले ग्राद्रियों में द्धर् समाजबादी पार्टी की लोग सरकार आएगी ये लोग जाएंगे ये तो तै होना है तो इसलिए आज का दिन चुना गया है आज समाजबादी पार्टी के राष्टी अध्यक सादर्निय अखलेश याद्यों के आवहान पर पूरे प्रदेश की हर विदान सबा के अंदर आ पूरे देश के साथ प्रदान बंतरी मोदी की शुरू की गई पीम गरीब कल्यान योजना के तहत फ्री राष्टन वितरन योजना में लोगों को बैग बाठे गये जहां जगा जगा पर जिला पूर्ती विभाग ने अपने सभी सरकारी राष्टन कोटेदारों के जरिये लोगों को बैग बाठे वही निगम के वर्ड नमबर 43 के प्राइमरी स्कूल में भी बैग वितरन का कारिकरम किया गया जहां पर राष्टन धारकों को पीम मोदी के साथ सीम योगी के फोटो लगे हुए बैग पारशद मेग श्याम सैनी के साथ डिलिवर बलवी सिंग और पीजेपी नेता मोहीनी अकरवाल सही समाजिक लोगों के सैयोग से बैग बाठे गए जिसके बारे में बताया गया है कि आज पंडित दीन धयाल की अंतियोद्य की योजना के तहत गरीब कल्यान योजना के ज़र के राष्टन वितरन के लिए बैग बाठे कर पीम की योजन आख प्रदेश में लोगो दुकान पर हमारे राशन डीलरों को उपर से देशा निर्देश दिये गए एक मोदी जी और योगी जी कोटो लगे बड़ा वैं इसमें 25 किलो राशन उपोगता ले जा सकता है और आज के कारिकरम में जितने भी देश में लगबक 80 करोण लोगों को राशन वित्रणकी का यो मतुरा जन्पत से दो मैलाओं का चैनित दिया रहा है एक अपने औरंगाबात से और वो थोड़ देर में हम टीवी पे भी देखेंगे सभी इसी दिए आज यहां बूत लाशन पर्यावरन को शुद्ध बनाने के लिए विकास खन चोमुहा के गाउन नरी में चोमुहा पान नित्तर सिंग ने राज राजिश्वरी कौंच के किनारे 110 पौदों का व्रक्षा रोपन किया रोपे गए सभी पौदों की सुरक्षा के लिए टीन गार्ट लगा कर उन्हें सुरक्षित किया गया साथी इस मौके पर वीडियो निकेत वर्मा ने कहा फिर पतेक व्यक् Chayad बिनोद कुमार असूले कहा कि व्रक्षों की कमी की वजह से ही कोरोनाकाल में आक्सीजन की कमी खोने पर कए लोगों की अकाल मृत्यू हो गई है औक्सीजन की कमी को दूर करने के लिए हम सभी को व्रक्ष लगाकर उनकी देखबाल करना करने चाहिए तबी प्रक्रति का संतुलन पना रह सकता है पर दो ने और यह सकशसपूली पूरे लगवा इत्सो डस व्रक्ष हमने लगाएं उसमें नीम की हैं इसमें पीपल के हैं करी के जामुन के इंज व्रक्ष लगाएं यो कापी उपयोगी रहेंगे इनके रख रखाव के साथ साथ में क्रिशेट भी लगा रहे हैं वरक्षों का उतना ही महत्व है जीवन में जितना की जल और वायू का महत्व होता है वरक्ष के साथ हमने देखा है कि यह जब लॉक्डाउन और जो कोरोना महामारी के अंतरगत कितना जरूरी है कि इन्वारिमेंटल बैलेंस बनाकर रख हैं उनका साथ उनको रखकाफ करें उनका देखवाल वैसे ही करें जैसे हम खुद अपना अपने घर का देखवाल करते हैं भारत नेपाल सीमा पर चौक्सी के बावजूद तसकरों के होसले लगातार फुलंद है इस बात का जीता जाकता नमूना आज देखने के लिए मिला जहां नशा और नशीली दवाओ का काला कारोपार सरखत पधरले से फलपूल रहा है एसेसपी की चौक्सी और पुलिस की गस्ट से बेखवफ होकर दवाई के कारोबारी ने पड़ी मातरा में अपने मकान में नशीली दवाओ का बड़ा स्टॉक बना लिया था मुग्बीर की सूचना पर स्टीम निच लॉल ने ठूटी बारी के जमूई में चापे मानी की तो उनके खोश उडगाए दरसल एक पुरा मकान दवाई टैबलिट कैपसूल सिरप और नशीली इंजक्शन से भरा पड़ा था जाच में सामने आया है कि सानिय दवा वेवसाई सारी दवाईया नेपाल भेजने की फिराक मिता सरखत से इर्द गिर्द नशे के कारोबारी सक्रिय रूप से इसकाम को लखतार अंजाम दे रहे थे और ये प्रसाशन के सामने नशे की चेंड को तोड़ने के लिए एक बड़ी चुनोती थी जिसमें आज सपलता हाथ लगी है प्रतिबंधित नशेली दवाईये, इंजेक्शन, सीरप और रैपर बरामद हुए हैं इसमें कई तरह की दवाईयां ऐसे भी बरामद हुए हैं जो प्रतिबंधित शेणी में आती हैं और जिसका अनुमानित वाजारू मुल्य लगभग 686 करोड बताया जा रहा है यह बहुत बड़ी कारवाई हुई है, इसमें सभी अधिकारी गन ने बड़ी अच्छे से इस घटना को अच्छे से इसको अंजाम दिया है और अभी विस्तित इसमें चानबीन पी जा रही है इसकी सारी घटना के बारे में थाना तुटी बारी पुलिस इसकी बिस्तित चानबीन करेगी और इसके बारे में सत्यका पत्तला गए पुलिस यहाँ के FDM और जो SSB की ठीम है इनकी समयुक्त कारवाई में ग्राम जम्रूज में एक रमेश कुमार बुकतर नाम का अव्युक्त पकड़ा गया है इसके मकान और गोधाम से बाहरी मात्रा में नारकोटिक्स और साइक्लो ट्रॉपिक जग है के बरामध हुई है इसमें बड़ी मात्रा में नशीले इंजेक्शन हैं जो करी 25,000 हैं नशीले सिरफ की सीशी हैं जो लगबर 2 लाक हैं कैपसूल 31 लाक के आफ पास हैं कैबलेट और इसके अलाबा लेबिल रैपर मिले हैं जो ये लोग खुद भी लगा के इनकी सप्लाइब करते थे इसमें एक बित्त भोविंज गुपता है वो मौके से फरार हुआ है उसकी तराश की जा रही है इनके विरुग विभिन अधिनियम एंडी पियस में और शदी एवं प्रशाधन सामध्री एक्ट कॉपी राइट एक्ट इसके अलाबा आई पीसी की जहरा 419, 420, 466, 471 में भीयोग सब्सक्राइब की वरामगी रिये है इलव इच्छे से 80 के रूल आँका है डियाई महराज गयंगे और इसके प्रिक यह कि जो बाटर बैर्ट में अपने साइड तो मेडिकल स्टोर्स है कुछ इसका उन्हों में होता है और बाकि जिए नेपाल के विभी वाटर उपन है तो बाटर है तो वहां इस मंगलों के जाता है और वहां तर्किल होता है यह एक बड़ा ऑपरेशन था जो होपुली में लिखता आने वाले समय में इस नेक्सस को तोड़ेगा और दोनों तरफ के जो अबर है नशा मुस्की की तरफ विभी पढ़ेंगे आगरा में चंबल नदी के बहाव में तेजी से जलिस्तर बढ़ कर 135.75 मीटर पहुच गया है वहीं टट वरती इलाकों के ग्रामिनों में नदी के बड़े जलिस्तर से लोगों की परिशानियां भी बढ़ रही है वहीं प्रसाशन कीटी में लगातार रेस्क्यू विजिट क रही हैं इसी के साथ बार से घीरे गाउं में अब प्रसाशन ने वन विभा के चार स्ट्रीमर लग चलवाए हैं तो बता दें लगाता बारिश के चलते जलिस्तर नदियों का बढ़ रहा है और इसी तरह चंबल नदी के बहाव से जलिस्तर एक बाद फिर से बढ़ गया है और प्रसाशन लगाता रेस्क्यू विजिट कर रहा है और साथ ही लोगों को सुरक्ष्य इस्तानों तक पहुचाया जा रहा है प्रधान मंत्री दरेंद मोदी ने गुरुआरक उत्तर प्रदेश में प्रधान मंत्री गरीब का लियान योजना के लवारतियों से बात की प्रधान मंत्री ने वीडियो कान्फरेंसिंग के सर ये लोगों से समबात किया वहीं उत्तरप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितिनाथ ने वारनसी से इस कारक्रम में हिस्सा लिया जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज राम मंत्र भूमी पूचल को एक सार पूरा हो चुका है इसी मौके पर प्रदान मंत्री मोदी ने लोगों से वर्च्वली बाच्वीत की आईगे आपको सुनाते हैं कि प्रदान मंत्री मोदी ने क्या कुछ कहा करोडो राम भक्तों के संकल्प की सच्चता का प्रमान है आज का दिन सच्च अहिंसा आस्था और बलिदान को न्याय प्रिय भारत की एक अनुपम भेट है इस मंदिर के साथ सिर्फ नया इतिहास ही नहीं रचा जा रहा है बलकि इतिहास खुद को दोहरा भी रहा है जिस तरह गिलहरी से लेकर वानर और केवड से लेकर बनवासी बंधों को बगवान राम के विजय का माध्धम बनने का सवभाज ये मिला आयोध्या में भूमी पूजन की वर्षगाट पर मुख्य मंत्री योगी आदितनाद गुरुआर को अपने तैय कारेकरम से 45 मिनट पहले आयोध्या पहुंच गए यहां पहुंच का उन्होंने यातरी निवास पर अफसरों से चर्चा किया और मुख्य मत्री योगी आदितनाद सबसे पहले राम जन भूमी परिसर पहुंचे उन्होंने राम लला के मंदर निर्मान के रिये हुए भूमी पूजन के एक सार पूरा कोने के उपलक्ष में आयोजित धार्मिक अनुस्ठान में भाग लिया और राम लला के दर्शन भी किये उन्होंने आर्ती में भाग लिया और पूजन भी किया बतादे आयुध्या पहुंश का मुखे मंत्री योगी आदितनाथ राम जन भूमी पहुंचे और यहां का उन्होंने जाहिजा लिया मुख्य मंत्री योगी आदितिनाद भूमी पूजन की वर्षगाट के अफसर पर राम मंदिर में आयुजित विशेश अनुस्ठान में शामिर खोकर रामलला की पूजा अर्चना भी उन्होंने की इसके अलावा प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्गूशना के तहट चार सो लाभार्तियों को अन्वित्रन भी उन्होंने किया साती राम मंदिर के भूमी पूजन की वर्षगाट पर रामलला को विशेश भोग लगाने के साथ ही नवीन बस्त भी धारण कराया गया है बता दें राम जन भूमी के मुख्य अच्वारे सतें दुदास ने बताया कि मनेश दिपाथि की और से भूमी पूजन की वर्षगाट के लिए रामलला को सिल्क हैंडूम कपड़े से बना पीला वस्त भेट किया गया है पताया किया है कि इसके अलावा रामा दल के अध्यक्ष पंडित कल की राम की और से भेट की कई राम चरेत्र मानस भी इस दिन राम जना के दरपाथ में आने वाले अतितियों को दी जाएगी समाजवादी आंदोलन के वरिष्ट नेता जनेश्वा मिश्र की ज्येंती पर साइकल ग्यात्रा कर निकलने से पहले पाठी अध्यक्ष अकलेश यादव ने सपा कारयाले पर मीडिया को संबोदित किया और उन्होंने कहा कि 2022 के चुनाव में सपाथ 400 सीटे जूते की जनता बीजेपी से नाराज है बीजेपी सरकार ने जनता को धोका दिया है उन्होंने कहा कि बीजेपी में अपरादियों की भरमार हैं वो मैनिफेस्टो नहीं मनिफेस्टो बनाते हैं उनके लिए राजनीती एक वियापार है बीजेपी की सरकार ने कोरोना के दौरान लोगों की मदद नहीं की और बड़ी संख्या में मौते हुई हैं अकलेश यादव सपकार्याले से साइकल ग्यात्रा के लिए निकल पड़े और उनके साथ बड़ी संख्या में कारेकरताओं का खुच्चूम भी मौजूद रहा पता दें कि आज प्रदेश की हर तहसील पर साइकल ग्यात्रा निकाली जा रखी कै और इस दौरान पार्टी कारेकरताओं में जोश भरने के साथ ही बीजेपी की नीक्यों का विरूद भी जताया गया साथी अकलेश यादव ने कहा कि बीजेपी सरकार ने पांस साल के कारेकाल में समय और संसाधनों का दुरूप्यों करके लोकतंत्र की धज्य उड़ाई है राजनीती की गरीमा को शती पहुंचाने के साथ जूट औपाखंड के सहरे वेचारिक प्रदुछन पलाया है उन्होंने आरोफ लगाया कि सपा की कामों को अपना बता कर बीजेपी ने जनता को बर्गलाने का प्रयास किया है साथी उन्होंने कहा कि साइकल ग्यातरों के जर्गे अन्याय के खला संघर्ष को एलान भी किया जा रहा है प्रमकुरूफ से आजम खां को फ़र्जी मुकदमे में पसा कर जेल में रखने और अप्राद और भरस्टचार महगाई महिला उत्पीरन क्रिशी कानूनों आरक्षन पर प्रहार आदी का विरोध भी किया जाएगा उत्रप्रदेश की राज़ेपाल आनंदी बेन पटेल का काफिला हर दोई पहुंच चुका है आनंदी बेन पटेल बाय रोड लखनाउ हर दोई राजमाग होते हुए हर दोई पहुंची है और अपने इस दौरे के उतरान आनंदी बीन पटेल पहले टटियावा सेथ सरवोध्य आश्रम्प जाएंगी जहां वो बालिकाओं से मुलाकात करेंगी इसके साथ ही बालिकाओं को सिक्षा और कई शेत्रों में सपलता प्राप्त करने पप्रमान पत्र बाट करूल का उच्सा वर्दन भी करेंगी इसके साथ ही बालिकाओं को महिला अधिकारों के प्रती जाग्रुक भी करेंगी बताते हैं राज़ेपाल का ये कारकरम पूरी तरह से नीजी तौर पर रहेगा वहीं आनंदी बेन पटेल के आखमन पर जिला प्रसाशन कल से ही तैयारियों में जुटा हुआ है इस बुलेटिन ने फिलाल के लिए इतना ही आप देखते रहें निज्वर इंडिया